दोस्तों, आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप किसी शेयर को बाय करते हैं कि यह सोचकर शेयर की प्राइस ऊपर की ओर जा सकती है, लेकिन जैसे ही आप शेयर को बाय करते हैं तभी वहां पर एक बड़ी रेड candlestick बन जाती है, जिसे देखकर आप काफी ज्यादा घबरा जाते हैं और शेयर को थोड़े बहुत लॉसेस के साथ यहाँ पर सेल कर देते हैं। लेकिन फिर होता यह है कि जैसे ही आप उस शेयर को सेल करते हैं फिर शेयर की प्राइस गिरने के बजाय दोबारा से बढ़ने लग जाती है और एक नया हाई बनाती है। दोस्तों, इस तरह के चार candlestick के प्रोजेक्शन से जो पैटर्न बन रहा है, इस पैटर्न का नाम होता है the bullish line three strike pattern. और जब ये पैटर्न आपको एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल या फिर किसी ट्रेंड लाइन के ऊपर बनते हुए देखने को मिले तो यहाँ से शेयर के प्राइस में बढ़ने की संभावना होती है। इस पैटर्न के जो मेन कैरेक्टर होते हैं वो ये होते हैं कि इसमें जो तीन स्मॉल बॉडी ग्रीन candlestick होती हैं वो हर प्रीवियस कैंडल से एक नया हाई और लो बनाकर क्लोज होती है। जब कोई स्टॉक स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड में हो और प्राइसेस अपने नियरेस्ट रेजिस्टेंस लेवल के पास पहुंच रही हो तो मान लेते हैं यहाँ पर पहले एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हो जाती है और अगले सेशन में प्राइसेस पिछले क्लोज से थोड़ा गैप डाउन ओपन होती है और पिछली ग्रीन कैंडल की बॉडी के रेंज के अंदर ही क्लोज हो जाती है और यहाँ पर एक छोटी बॉडी और बराबर विक वाली स्प्रिंग टॉप कैंडल बन जाती है। तो हम इस पैटर्न को बोलते हैं एक bearish harami pattern. इस पैटर्न के बनने के बाद ऐसा माना जाता है कि शेयर की प्राइस नीचे की ओर जा सकती है। अब जो bearish harami और bearish inside bar pattern होते हैं वो देखने में काफी समान होते हैं। फर्क ये होता है कि हमारे हरामी पैटर्न में एक बराबर बिक वाली कैंडल देखने को मिलती है, जबकि inside bar pattern में ऐसी कोई कंडीशन नहीं होती।
दोस्तों, जब भी कोई स्टॉक स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड में हो और प्राइसेस अपने नियरेस्ट रेजिस्टेंस लेवल के पास पहुंच रही हो, then let's say जो पहली candlestick है वो रेजिस्टेंस के ऊपर एक सक्सेसफुल ब्रेकआउट देकर क्लोज हो जाती है। अब ज्यादातर नए ट्रेडर इस ब्रेकआउट कैंडल की क्लोजिंग प्राइस पर एक लॉन्ग पोजीशन में एंटर कर जाएंगे और अपने स्टॉप लॉसेस को वो ब्रेकआउट कैंडल के लो के नीचे प्लेस कर देंगे। अब अगले सेशन में एक रेड bearish कैंडल फॉर्म हो जाती है जो कि ब्रेकआउट कैंडल के मिड पॉइंट पर क्लोजिंग देती है। दोस्तों, लेकिन ये फेक ब्रेकआउट होता है और यहाँ हमें पैटर्न फॉर्म होते हुए देखने को मिल रहा है। Is called a bearish dark cloud cover pattern. इस पैटर्न के बनने के बाद प्राइस के नीचे जाने की संभावना बढ़ जाती है।
दोस्तों, मान लेते हैं कोई स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड में था और जब वो अपने रेजिस्टेंस लेवल के पास पहुंचता है तो वहां जो अगली candlestick फॉर्म होती है वो रेजिस्टेंस के ऊपर ब्रेकआउट देकर क्लोज हो जाती है। अब ज्यादातर बिगिनर ट्रेडर यहाँ इस ब्रेकआउट कैंडल की क्लोजिंग प्राइस पर लॉन्ग साइड की ट्रेड में एंटर कर जाएंगे और अपने स्टॉप लॉसेस को वो उस ब्रेकआउट कैंडल के लो के नीचे प्लेस कर देंगे। अब यहाँ होगा ये, अगले सेशन में एक big red bearish candle form हो जाएगी और जिस इसने यहाँ लॉन्ग की पोजीशन ली थी उन सब के स्टॉप लॉसेस हिट हो जाएंगे। So this is an example of a fake breakout. और आप इन तीन सिंपल स्टेप को फॉलो करके इस तरह के ब्रेकआउट को अवॉइड कर सकते हैं। Number one, always expect a breakout to fail because it has been proven that as many as 90% of all breakout fail. Number two, follow the 3% rule. मतलब अगर रेजिस्टेंस प्राइस सौ रुपए है तो आप ब्रेकआउट तभी वैलिड मानेंगे जब ब्रेकआउट कैंडल की क्लोजिंग प्राइस एक सौ तीन रुपए या।